तवायफ ये शब्द सुनकर अक्सर लोग गलत सोचते हैं। एक तवायफ का जिस्मफरोशी से कोई लेना देना नहीं। तवायफ तो अपने नाच गाने के हुनर और अदाओं से शोहरत पाती है। मुगलों के दौर की कई तवायफों ने खूब शोहरत बटोरी, लेकिन rani roopmati जैसा यशगान किसी और का नहीं होता। रूपमती की खूबसूरती वसंत की किसी सुबह जैसी थी। रूपमती के नृत्य और गायन की प्रतिभा ने बस एक झलक में ही मालवा के शासक बाज बहादुर को मंत्रमुग्ध कर दिया। वो रूपमती पर जान न्योछावर करने को तैयार था। प्रेम में डूबे बाज बहादुर को देख रूपमती उसकी हो गई। बाज बहादुर उसे अपने महल में ले आया, रानी बनाकर रखा, मगर रूपमती की खूबसूरती और उसकी शोहरत मुगल बादशाह अकबर के कानों तक भी पहुंच गई। अकबर रूपमती को अपने हरम में रखना चाहता था, जिसके लिए उसने मालवा पर हमला बोल दिया। बाज बहादुर की सेना मुगलों के आगे भला कहाँ ठहरती, उसे बंदी बना लिया गया। rani roopmati ने अपना प्रेम और आत्मसम्मान छीने जाने से मर जाना बेहतर समझा। उसने जहर खा लिया। rani roopmati और बाज बहादुर की प्रेमगाथा मालवा में सदियों बाद भी खूब सुनी सुनाई जाती है। rani roopmati का जीवन एक तवायफ के राजमहल पहुंचने और फिर प्रेम के लिए सर्वस्व न्योछावर करने की कहानी है। मुगल बादशाह अकबर के दौर में सहारनपुर की रूपमती के चर्चे दूर-दूर तक होते थे। रूपमती के नृत्य के दीवानों की संख्या बढ़ती जा रही थी। उत्तर भारत में रूपमती जैसा सौंदर्य किसी दूसरी नारी का न था। अगर आपको विस्तार से बताएं तो उज्जैन के एक कार्यक्रम में रूपमती की प्रस्तुति देख मालवा नरेश बाज बहादुर उन पर मोहित हो गए। दोनों के प्रेम के किस्से फिजाओं में तैरने लगे। यही बात अकबर तक पहुंची। उस वक्त अकबर भी रूपमती पर मरता था। वो किसी भी तरह रूपमती को हासिल कर लेना चाहता था। इसी के लिए अकबर के दरबार से बाज बहादुर को संदेश भिजवाया गया कि रूपमती को अकबर के हरम में भिजवा दे। ये सुनते ही बाज बहादुर गुस्से में आग बबूला हो गया और उसने अपनी रानी को सौंपने से इनकार कर दिया। इधर अकबर भी ना सुनते ही गुस्से में लाल हो गया। अकबर ने अपनी सेना को मालवा की तरफ कूच करने का फरमान सुनाया। रूपमती और बाज बहादुर मिलकर लड़े, लेकिन मुगलों की सेना के आगे वह कितने दिन टिकते। मालवा पर मुगलों का कब्जा हो गया और बाज बहादुर भाग गया। रूपमती ने पकड़े जाने से कहीं बेहतर मर जाना समझा। उसने जहर पीकर अपनी जान दे दी।